सब्सक्राइब करें, बस्तुरी टेक चैनल को और बेल आइकन को दबाएं, टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए ठीक है, या फिर अगर आप 7 और X पी यूज़ करते हैं, तो आपने कुछ इस तरह की स्क्रीन देखियो, ये दोनों ही एरर का एक ही नेम है, जिसका नाम है Blue Screen of Death, या फिर आप इसको कहते हैं Stop Error, क्योंकि ये आपके सिस्टम को suddenly stop कर देता है, और ये इतना frustrating error है, इतना frustrating problem है आ क्यों होता है, या दोस्तों सबसे पहले हमें जाना जरूरी है कि इसके पीछे reason क्या है, तो guys, Blue Screen Error के पीछे, आपका जो main reason है, वो hardware भी हो सकता है, और software भी हो सकता है, अगर कोई hardware failure हो गया है, या फिर आपने कोई external unwanted hardware लगा रखा है, जो आपके system को support नहीं कर रहा है, या फ आपको कैसे पता चलेगा कि आपका error कौन सा है, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ, लगबग 300 error ऐसे हैं, जिन में से आपका कोई एक error हो सकता है, तो आपको कैसे पता चलेगा, हाला कि इस video में मैं आपको general troubleshooting बताऊंगा, कि जब भी आपको इस तरह के error का blue screen error का सामना करना पड़े, तो आप वो general troubleshooting use करके अपने system को ठीक कर सकते हैं, लेकिन फिर भी आगर आपका system ठीक नहीं होता है, तो मैं आपको बता दूँ कि आपको कौन सा error code आपको आ रहा है, उसको find out करना होगा, और उसके according की problem solve किया सकती है, उस list के बारे में जाने से पहले, मैं आपको general troubleshooting के बारे में बताता हूँ, फिर हम उस list पर चलेंगे, जिस list से आप अपने error code को find out कर सकते हैं, कि आपके system में किस error code की problem हो रही है, और उसका क्या troubleshooting किया सकता है, तो चलिए एक general troubleshooting में आपको बताता हूँ, general troubleshooting में जो सबसे पहले आप काम करेंगे, अगर आप Windows 7 या फिर XP उस कर रहे हैं, तो आप last known good configuration में अपने system को चलाएंगे, XP, Vista और 7 में जब भी आप अपने system को start करते हैं, तो आप F8 की press कर सकते हैं, और वहाँ पर आपके पास काफी सारे options हा जाते हैं, जैसे मैं आपको आपके screen पर दिखा रहा हूँ, safe mode, last known good configuration, तो आप last known good configuration पर अपने stable हो जाता है और चाली हो जाता है, इस तरहे की problem आपकी solve हो जाती है कई बार, इसके अलावा आप कर सकते हैं कि आप अपने system को restore कर सकते हैं, last known good configuration पर या फिर system restore point की help से आप पिछली date पर जब आपका system ठीक था, उस point पर system restore कर सकते हैं, मैंने आपको एक वीडियो बना कर बता कोई driver update किया है, तो अगर हो सकता है कि वो driver आपके system के साथ compatible नहीं है, या फिर आपके system के साथ properly work नहीं कर रहा है, तो आप उसको rollback कर सकते हैं, rollback करने से क्या होगा, जो recent आपने driver update किया है, वो automatically वापिस से पुराना version हो जाएगा, rollback कैसे करते हैं, मैं आपको भी general troubleshooting के बा 100 GB की windows drive है, तो कहीं उसमें ऐसा नहीं कि 500 MB है, 1 GB ही free space हो, तो उसमें sufficient free space होना जी है, जिससे कि आपकी temporary files या फिर RAM storage जो भी है, जो आपका virtual storage होता है, वो proper run हो सके, इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, इसके बाद जो next troubleshooting है, अगर आपके system में viruses हैं, तो आप अपने system को scan करें, क्योंकि virus जब आपके system को corrupt करना start करती है, तो software corrupt होते हैं, तो BSOD आपके सामने उपस्थित हो जाता है, आपके system को down करने के लिए, इसके अलावा आप जो कर सकते हैं, इसके अलावा जो आपको next troubleshooting कर सकते हैं, वो आप अपने hardware के drivers हैं, उनको update कर सकते हैं, जैसे suppose आपका system का पराना है और आपने operating system upgrade किया है, तो आप अपने hardware driver भी upgrade करें, otherwise आपको BSOD की problem हो सकती है, इसके अलावा अगर suppose आपने recently BIOS settings में कुछ छिडखानी करी है, और वो छिडखानी करने के बाद आपको इस तरह का error आने लगा है, तो आप अपने BIOS setting को default कर देंगे, default कैसे करते हैं इसके लिए मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो आप उसको देख सकते हैं, otherwise आप BIOS menu में या फिर BIOS setting में जाके, आपके पास default का महाँ पर option आता है, आप उसको properly default कर सकते हैं, इसके लावा अगर आप desktop CPU यूज़ कर रहे हैं, तो आपके पास एक option बसता है, कि हो सकता है कि आ आपके component, या फिर कोई internal wire है, या फिर hard disk से जुड़ा wire है, या फिर RAM है, उनके connection delay हो सकते हैं, आप उनको वापिस से निकाल कर, पॉंच कर, वापिस से plug-in कर सकते हैं, तब भी आपकी problem कई बार solve हो जाती है, यह मेरा खुद का आजमाया और तरीका है, एक बार मेरे साथ भी B इसकिल है, तो आप laptop के साथ ये काम ना करें, laptop के साथ मैं आपको एक सलाय दूँगा, कि आप लगबग साल भर में एक बार अपने laptop को service कर वा लिया कीजिए, जिससे कि laptop के सभी component को clear या फिर साफ किया जा सके, इसके बाद आपने कोई external hardware अपने system से connect किया है, चाहे वो graphic card हो या फिर कोई और device हो गई, और आपको ऐसा लग रहा है कि ये hardware connect करने के बाद ही मेरे system में problem आ रही है, तो हो सकता है कि वो hardware जो आप अपने system से connect कर रहे हैं, वो आपके system के compatible नहीं है, तो हो सकता है कि वो hardware आपके system में problem encounter कर रहा है, तो आप उसको plug out करने तो आपकी problem solve हो रहे हैं, तो अक्सर ये दिक्कत देखने को मिलती है, ये problem देखने को मिलती है कि आपकी RAM problem create करने, यानि कि RAM just dead होने वाली है, या फिर hard disk dead होने वाली है, तो आपकी जब ये hardware dead होने वाले होते हैं, उससे पहले आपको कुछ इस तरीके के indication देने लगते हैं, ठीक है, अगर hard disk बहुत ज़्यादा noise कर रही है, आपको disk की, जो magnetic disk होता है, उसकी बहुत ज़्यादा sound आपको तीजा रही है, तो हो सकता है कि आपके hard disk का अंत समय आ गया है, आप उसको change करें, तो ये कुछ general troubleshooting थी, अगर इन troubleshooting को follow करने के बाद भी RAM और hard drive replace करने से पहले, जितनी भी general troubleshooting मैंने आपको बताई, उनको follow करने के बाद भी अगर आपकी problem solve नहीं होती है, तो आपको क्या करना है, जो error code आपके पास आ रहा है, उसको आपको note करना है, error code या फिर stop code आप कैसे find out करेंगे, अगर आप windows 10 और 8 यूज़ कर रहे हैं, तो आपको इस तरीके से नीचे stop code निज failure, ठीक है, यह stop code या फिर error code आपको note करना है, अगर आप windows 7 यूज़ कर रहे हैं, तो यह error code आपके पास यहाँ पर लिखाएगा, जिस तरीके साथ आप देख रहे हैं, आपके 0x0001 ए, ठीक है, तो यह stop code आपको note कर लेने हैं, और वो मुझे comment करने, ठीक है, क्योंकि यहाँ more than 270 error codes हैं, और उनकी अलग-अलग troubleshooting हैं, इसलिए सभी के वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं है, और सभी के एक साथ वीडियो बना बना भी पॉसिबल नहीं है, तो जो हमारे पास maximum strength होगी, जो most common errors होंगी, उन पर मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा, वो errors भी मैं आपको operating system use कर रहे हैं, तो यहाँ पर approximately यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया, 279 के something यहाँ पर, 269 यहाँ पर आपके पास error codes है, ठीक है, इनमें से कोई सा भी error code आपके सामने आ सकता है, depend on कि आपके system की problem क्या है, यह जो file है, यह मैं share करूंगा अपने telegram channel पर, जहाँ पर से आप इसको download कर सकते हैं, और अपना error code और उसका जो error name है, वो आप match कर सकते हैं, फिर वो आप मुझे comment करेंगे, और उनमें से जो most common error होंगे, हम उनकी troubleshooting आपके बनाएंगे, उससे पहले, आपको comment करने से पहले follow करनी है, जो general troubleshooting मैंने आपको इस video में बताई, जो आप असानी से क कर सकते हैं, अब बात आती हैं आपे कुछ ऐसी troubleshooting की, जो मैं already आपको बता चुका हूँ, like system restore करना, या फिर कुछ और भी troubleshooting, यहाँ पर एक troubleshooting में आपको end में बताने के लिए बताया, rollback आप कैसे करें, rollback करने के लिए आप जाएंगे run command में और device management में, यहाँ पर type करेंगे devmgmt.msc, ठीक है, इससे आपका open होगा, device management window यहाँ पर open होगी, इस तरीके से आप देख सकते हैं, device manager यहाँ पर open हो गया है, device manager में आपने, suppose recently अगर कोई driver update करा है, तो आप उसको rollback कर सकते हैं, जैसे suppose आपने display driver यहाँ पर update करा है, तो display driver में गए, right click करा, और यहाँ पर आप properties में जाएंगे, properties में जाने की बाद driver में, यहाँ पर आपके बस rollback driver आथा, जब आपने recently update करा होगा, तभी है आपका enable आएगा button, तो आप देख सकते हैं, if the device fails after updating the driver, rollback to the previously installed driver, यानि कि आपको वापिस से उसी driver पर ले जाएगा, जो previously installed था, तो आप rollback कर सकते हैं, अगर suppose आ मने आपको बताई, same as it is रहेगी, वो आप follow कर सकते हैं, one by one, तो guys यह था all about B.S.O.D., blue screen of death, software या hardware की problem की वाज़े से आपको ये problem face करने पड़ती है, I hope कि आपको information अच्छी लगी होगी, और इस information से आपकी problem 99% solve हो जाएगी, general troubleshooting से ही, जो मने आपको बताई, और इसके बाद अगर आपको problem आथी, तो मैं आपको बताया ही है, कि आप मुझे error code लिखें, comment box में, सिर्फ इसी video के comment box में आप लिखें, जिससे कि मैं data collect कर सकूँ, मिलते हैं, अपने next video में, नई जानकारी, नई troubleshooting, या फिर नई tricks और टिप के साथ, तब तक के लिए देखते रहेए, बस और सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कर लिए और बैल आकन भी प्रस करना ना भूलेगा, धन्यवाद, जैहन